गुदि इमनिंग प्यारे स्टूडिन्ट, कैसे हैं आप सभी? सब बढ़िया में? तो आज एक छोटा सो कॉनसेप्ट कैश्बुक तो हमने खतम कर लिया था कैश्बुक को खतम करने के GST वाली भी एंट्री हमने देखी थी उसको खतम करने के बाद एक छोटा सा कॉंसेप्ट बोला जाता है स्लेवर्स में से कट गिया या नहीं कटा उसको छोड़ते हैं एक पैटी कैश्बुक है आपके कैश्बुक का ही पार्ट है इसके बाद हम continue में करेंगे bank reconciliation statement ठीक है न तो पैटी कैश्बुक की हम बात करते हैं किस तरीके से यूज होता है बिजनस में एक बार वो समझते हैं देखिए पैटी कैश्बुक के बारे में और इसको अच्छे से जानते हैं और इसको समझने के बाद हम इसके अंदर देखेंगे के पैटी कैश्बुक में एक simple एक analytical दोनों के एक question solve करेंगे और concepts clear हो जाएगा जैसे suppose करूँ एक यह organization है है ना यह organization है company है जिसको बोल लेते हैं यह organization यह company अब इस company को अगर आप ध्यान से देखो तो इस company का जो main साफ सफाई और जो सबसे पहले company को खोलता होगा वो कोई ना कोई तो person हो गई ना तो इस company को रख रखाओ करने के लिए maintain करने के लिए एक person होगा इसको पी न बोलते हैं ठीक है कलरक बोलते हैं कलरक तो उससे अपर होता है तो माल लेते हैं Mr.P है यह तो बड़ा simple सा है company है और company का कलरक है company का प्योन है चपड़ासी है Mr.P और इस company का ओनर की हम बात करें तो ओनर है और जरूरी नहीं ओनर हो मैनेजर भी हो सकता है जो इस पूरी company को देख रहा है suppose करो आपने कई बार observe किया होगा ओनर थोड़ा नीचे बना लेते हैं न यह हमारे पास table है यह table बना क्या बना ऐसे बनेगा है न यह table है यह ओनर है यह ओनर यह ओनर लिख दे और यह table है मालो इसके पास कोई client आता है suppose करो कोई customer आता है तो जनरली आपने देखा होगा कि जो customer आता है तो इसके पास एक bell type का होता है रिंग वो टिंग टिंग बजाता है यह दोड़ा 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 आयगा यहां पर और यह ओनर से पुछे का जी सर अपने मुझे बुलाया ओनर बोलता है काम करो सर आये हुए हमारे बहुत अच्छे customer है इनके लिए जाओ आप cold drink लेके आओ फिर यहां से यह गया और दुकान पे गया और दुकान पे जाने के बाद यह cold drink लेता है और फिर लाके देता है इसके आगे भी यह लोग देखो cold drink और इसके आगे भी cold drink कैन है ना बोतल वाली नहीं है ठीक है तो एक इसके आगे cold drink दोनों पी रहे हैं करते करते काफी time मीटिंग में डिसकुशन हो रही थी फिर इसने बैल बजाया यह टिंग टिंग यह दुबारा आया कि बोला यार सर बैठे हुए है आज थोड़ा लेट हो गया आप लंच भी लगवा हो दोनों के लिए और बड़िया लंच लेके आना तो भाई ये जो पियोन था इसकी सेलरी की मैं बात करूँ सेलरी मातर 5000 रुपए तो 5000 तो ये घर पर ही खर्च कर देता है इसके भी बच्चे हैं इसके भी टुशन के फीज से 5000 खत्म हो गए ये तो बिचारा अपनी बीबी से दस रुपे मांग करके आता है बसके किराये के लिए इसका पैसे है कहाँ अब मालिक ने बूल दिया जाओ हल्दी राम से खाना लेके आओ बीका नेर से खाना लेके आओ अब भई प्यून करे कि अब पैसे तो है नि बीका नेर वाला उधार तो देगा नि प्यून ने खा कि सर वो पैसे तो नहीं है तो थोड़ा सा जब प्यून ने बोला कि सर पैसे तो नहीं है जब प्यून ने ये बात बोला तो मालिक ने बोला कोई बात नहीं इसने पर्स निकाला अपना और एक 500 का नोट दिया एक 500 का नोट देता है पियून को पियून बोलता है सर 500 का आ जाएगा बोला कोई बात नहीं और 500 रुपे लो जाओ सर के लिए खाने लगाओ इतने में ये जो था ये इसका customer था वो देख रहा था यार क्या मेरी वज़े से 500 दे रहा है ये दे रहा है customer ने बोला सर रहने दो मत मंगवाओ छोड़ो क्यों जाई रहा हो बस यह क्योंकि generally observation देखो होता क्या है अगर हमारे सामने खाना आ जाए तो हम खा लेते हैं लेकिन अगर आपको बोला जाए जाएगा लेने पैसे खर्च होंगे तो आपका mind कई बार बोलता है हटाओ यार क्या खाना होना वही कहानी यहां पे हुई अब इसके mind में भी कुछ ना कुछ दिक्कत कुछ ना कुछ कोश्चन रेज होने लगा कैसी कमपनी है प्यार बात बात पे आता है मालिक बात बात पे अफने पैसे निकाल के देता है कोई management का तरीका है या नही ये इस कमपनी का में इस कमपनी से 100 करोड की deal करने जा रहा हूं कुछ तरीका बईका है या नहीं ये सोचने लग ज़िया अगले दिन से ये क्लाइंट कट आये नहीं करना भाई डील मैनेजर को बात थोड़ी बहुत समझ मैं यार साइद वो किस लिए गया क्यूंकि मैंने उस टेम कैश दिया तो बिजनस का नुकसान हुआ या नहीं हुआ हो गया नुकसान बिजनस का सो करोड का क्लाइंट गया थोड़े से पैसे के कान अब इसके माइंड में एक आइडिया आया आइडिया आइडिया वी सिक्स वाला आइडिया नहीं आइडिया आइडिया अब इसक्स के अब को अब भाई प्योन क्या बोले मिस्टर पी बोले सर हमारे पास पैसे ही नहीं हम क्या बताएं बाबुजी हमारे पास तो पांच हजार देते ही हो फिर मालिक ने भी सोचा बात ये भी सही कह रहा गलती तो कहीं ने कहीं हमारे सिस्टम में ही है मेरी भी मिस्टेक है तुम्हारे बजाओ ना तिन तिन तो आना ओर्डर लेना और ले के आना पैसे मत मांग लेना उस टाइम पे जहां तुमने पैसे मांगे उसी टाइम ध्यान रखना मेरा कस्टमर चला जाएगा अब ये ऐसे करने लग गया 2000 रुपए दिये और ये अपना एक छोटी सी रिजिस्टर मिंटेइन करने लग गया 2000 रुपए मालिक ने मंगाया चाय मंगाया चाओमिन मंगाया बिस्किट मंगाया कस्टमर के लिए ये वो फलना डिकना सब मंगा लिया उसके बाद इसने बोले ओनर को जाके सर खतम पैसे दो हजार खतम बोला रहे कहां खतम कर दिये तुमने तो बोला सर मैं बोलाता हूँ एक तारिक को इस पे खर्चा दो तारिक को इस पे खर्चा तीन तारिक को इस पे खर्चा चार तारिक को इस पर खर्चा खर्च हो गए तो ये आज मैं इसे 2000 रुपे दे रहा हूँ और खर्चा कब कर दिया इसने बाद में आज ही कर देगा क्या 2000 आप सोचो बाद में धीरे धीरे करेगा ना तो ये 2000 पैटी कैश है इस 2000 को पैटी कैश बोलते हैं पैटी कैश का मतलब है कि खर्चा पेमिन्ट होने से पहले हम अपने ओफिस में एडवांस में दे देते हैं छोटे मोटे खर्चे के लिए उसको पैटी कैश बोलते है लेकिन इसमें भी न दिक्कत है इस चेन में भी फिर 2000 खतम आएंगे कोई क्लाइंट होगा सर वो 2000 खतम हो गए अब कहां से लाओं पैसे तो ऐसे सिचुएशन में ये लूफोल्स है तो ये इसको समझाता है देख दिमाग से काम ले जब तेरे पास 500 रुपे बचे मेरे पास दुबारा आजा हमें दुबारे पैसे दे दूँआ अपने पास कुछ पैसे रिजर्व तो रख तो यानि अब बताओ इस पियोन के पास कभी भी 500 से नीचे बैलेंस जाएगा क्या जैसे इसके पास 500 तक बैलेंस बचेगा फट से खाली बैठा होगा जाके लाके फिर जोड लेगा फिर से 500 फिर जोड लेगा तो इस 500 रुपे का जो मिनिमम बैलेंस बोला न अपने पास रखियो रिजर्व में इसे बोलते हैं इमप्रेस्ड पैटी कैश इमप्रेस्ड का मतलब इतना बैलेंस बचाना है इमप्रेस्ड पैटी कैश तो अभी हमने देखा पैटी कैश क्या होता है सिंपल अब बड़ा ही सिंपल है जो यह रिजिस्टर मिंटेन करना है वो हम कर लेंगे और बड़ा ही जब प्योर मिंटेन कर रहा है तो हमें क्या मिंटेन करने में दिक्कत है तो petty cash क्या होता है जब कभी किसी खर्चे के लिए हम advance में payment देते हैं क्यों दे देते हैं इसलिए मैंने थोड़ा सा आपको समझाया है तो यह आपने ध्यान रखना है इसके बाद हम start करेंगे simple एक बार इसको note करना है आप note करिए फटा फट से फिर simple बे चलेंगे जी कर लिया नो चलें ठीक है तो petty cash क्या होता है mcq में impressed petty cash भी पूछा जाता सकता है impressed petty cash होता है जो company अपने जो उसका pure minimum balance जो होता है इतना बचा के ही रखना है उसे बोलते है impressed petty cash question मेरे सामने display पे तो होता ही है तो अब मैं काम करता हूँ आपके लिए पहले मैं format simple और analytical में क्या फरक है यह बताते हैं simple में हम normally इतना पैसा आया और इतना समान पे खर्च हुआ that's it यहाँ analytical में क्या होगा कि किस दिन किस समान पे कितना खर्चा हुआ कब खर्चा हुआ उस सब की पूरी detail पूरे महिने में इस समान पे कितना खर्चा हुआ detail में तो उसे analytical बोलते हैं और simple वाले में कितना खर्चा पूरे महिने में हुआ कि समान पे यह थोड़ा ढूनना मुस्किल है डूंड़ा तो यहां भी जा सकता है इसका सिंपल सा एक फॉर्मिट है कैश्बुक से बिलकुल अलग लेकिन थीम वही रहेगा सबसे पहले अमाउंट रिसीव जो पैसे मिला है मैं इसके बाद अलेफ सर इसमें डेट पहले नहीं आएगा नहीं नहीं यह थोड़ा सा अलग फॉर्मिट है कॉंसप्ट वही रहेगा पेमिंट रिसीव और फेट का कैश्बुक फोलियो कैश्बुक फोलियो आएगा कुछ नहीं बेसिकली बनाना है बस जैसे लेफ बनाते हैं लेजर फोलियो जेफ भी बोल देते हैं अब इसके बाद डेट डेट के बाद तो पता ही है पर्टिकुलर पर्टिकुलर के बाद लेफ फिर से इस साइड का लेजर फोलियो फिर वाउचर नंबर और अमाउंट पेड फिर अमाउंट पेड फिर अमाउंट पेड ठीक है फिर अमाउंट पेड समझते हैं पहले एक पर इसको तो देखिए amount receive में जैसे की आपको याद होगा pion मालिक उसको पैसे दे रहा था तो pion तो receive कर रहा था जैसे 2000 दिये थे तो amount receive में आ जाएगा 2000 रुपे लिए correct 2000 लिए इसी तरीके से lf में कुछ नहीं आएगा cash book folio में कुछ भी नहीं आएगा date कब लिया पहली तारिक को दिया तो date आ जाएगा और date के साथ आपको पैसे मिले हैं तो जब आपको पैसे मिलेंगे तो आप बताओ two लिखोगे buy लिखोगे two side में आता है न जब पैसे मिलते हैं तो cash book में तो यहाँ पर two लिखेंगे two अगर पुराना balance है तो balance word का इस्तमाल करेंगे अगर नया मिला है cash में दिया है तो cash और bank में मिला है तो bank और पुराना balance opening है तो balance bd ठीक है तो यहाँ पे bank में cash में जो भी मिला हो balance bd रहेगा clear अब आगे देखा जाए 2000 के बाद date किस date पे मिला मान लेते हैं ले रहा हूं 20 lf में कुछ नहीं आएगा voucher number जो voucher में करा था ना आपने voucher number उपर लिखा होता है अब वो लिखना होगा वैसे question में given है तो लिखेंगे नहीं तो कोई दिक्कत नहीं amount paid मान लेते हैं 50 रुपे पेड हुआ अब खर्चा जब होगा दो हजार हमारे पास total है जिसमें से इतना खर्चा हो गया इतना balance बच गया ठीक है न एक practical question करते हैं ज्यादा मजाएगा हमें आपके सामने screen page तो होगा practical problem question में कहता है from the following particular prepare the petty cash book for the month April 2020 dated given है एक April को draw for petty cash draw for petty cash का मतलब petty cash के लिए पैसा मिला है 5000 रुपे तो इसने 5000 से start किया तो 5000 इथर लिख देते हैं और एक April है तो एक चार लिख देते हैं ये लोग जी चार बन गया ठीक है इसके बाद आगे कहता है paid for postage postage के लिए तीन अपरेल को paid किया तो तीन तारिक को तीन चार को बीज है by postage और paid कितना किया amount amount paid किया इसने 300 रुपे चोटे मोटे खर्चे होंगे सारे telephone का bill paid किया है कब paid किया इसने 5 तारिक को पांच चार by telephone assets वैसेट्स नहीं खरीदेगा खर्चे होंगे यहाँ telephone bill इसके बाद paid for cottage अब cottage के लिए भी 8 तारिक को पेमिंट किया है किराया, cottage क्या होता है हमारा किराया और cottage के लिए क्या paid किया है भाई, 140 है ना, 140 रुपे cottage के लिए payment किया postage के लिए 9 तारिक को फिर paid कर दिया buy postage और कितने रुपे, 200 रुपे, तो बस simple है ना, बड़ा देखो, एक बार पैसे ले लिया, खर्चा, खर्चा, खर्चा किसे से receive नहीं होगा, बीच में माली को और देदे तो इदर लिख देंगा है, paid for sundries, छोटे मुटे खर्चे, sundries और तारिक है बारा तारिक, और amount है 100 रुपे, है ना, इसके बाद 27 को paid for stationary, कितनी stationary खरी देगा ये और ये वो खर्चे होते हैं, जिससे के pion का हमें से याद खना, pocket खर्चा भी चलता है, यहां बड़ा घबला करते हैं, पता होता है हमें, लेकिन छोड़ों, अब है, 10-20 रुपे तो करेगा ये चोरी उड़ी, यह है, लास्ट में कोशन है बोलता है, if the impressed amount 5000, so the amount petty cashier would be estimated to draw beginning of the next month, कहता है, अगर हमें 5000 impressed रखना हो, तो beginning में कितना हमें रखना पड़ेगा, तो very simple, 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 अब total कर लीजिए, यहां का, इसको column बन कर देते हैं, पहले हम इसका total कर लेता है, space है, बिलकुल, आप यहां पर amount receive या simple amount लिख दोगे तो चलेगा 5000, और यह total जादा है, और यही total यहां आजाएगा, cash book ही है, cash book ही है, अब यहां balance निकल जाएगा कब, month के end में, 34 को, by balance, cd, अब minus करते हैं, 300, 400, 140, 200, minus 5000, 3560, ठीक है, 3560, अब ये बैलेंस बीडी बन जाएगा ठीक है कब बनेगा बैलेंस बीडी है इसके नीचे लिख देते हैं एक माई को एक पांच को बाई बैलेंस बैलेंस बीडी और बीडी क्या बन जाएगा हमारा इधर सॉरी बैलेंस तो इधर हैगा ना बैलेंस बीडी 3560 अब कहता है इंप्रेस सिस्टम भी बनाना है हमें तो इंप्रेस सिस्टम में 5000 रखना है तो और कितने पैसे इसमें जोड दिया जाए के 5000 हो जाए तो एक तारिक को ही मैं एक पांच को बाई कैश में या बैंक में मैं कितना और दे दूँ यहाँ पर बाई नहीं 2 तो में आएगा ना और बैलेंस एडी तो बाई में आएगा तो में कितना 1440 रुप है डिफरेंस 1440 तो अब टोटल आप करोगे तो देखोगे मेरे पास कितने पैसे पड़े हुए है 5000 ठीक है क्लिर बस यहीं पर छोड़ दो यानि वेरी वेरी सिंपल कहने का मतलब ये है कि आपके पास जैसे ही 5000 से कम बैलेंस होगे मालिक के पास जाओगे और बोलोगे सर 5000 से कम बैलेंस होगे और मुझे दो तो इसको impress बोलता है अगर impress नहीं बोलता ना question में तो हमारा answer यहीं खतम हो जाता 3560 तक देखिए यहीं खतम हो जाता ठीक है तो हमारा क्या है normally देखा जाए तो हमारे question के अंदर सबसे पहले दिक्कत की हम बात बताएं तो दिक्कत कुछ भी नहीं है दिक्कत यह है कि बच्चे इसको प्रेक्टिस नहीं करते और इसलिए समझ में नहीं आता नहीं तो very simple है amount हो गया lf हो गया cash book और date column particular यह सब लिखा और इसके बाद सिर्फ यहाँ पैसा receive करेंगे और टू लिखेंगे और बाई payment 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 और फिर balancing figure निकालेंगे तो लो जी यह था petty cash book कौन सा यह live class है आपकी तो आप लापरवाई ना करें और मैं query के जवाब नहीं देता बिल्कुल भी petty cash book simple अरे आप तो गुस्सा होगे query का जवाब बिल्कुल भी मतलब मैं comment वगरा नहीं देखता जनरली जल्दी से पढ़ाते टाइंग पर पढ़ाने के बाद एक एक comment एक comment पढ़ूँगा और आपको अच्छे से reply करूँगा ठीक है चलिए अब इसको फटा-फट से फूर्त concept पे जल्दी जल्दी note करें करे जल्दी अया नहीं कि जल्दी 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 उल्दी से का पक्ष्ट प्यार्ण भी लाद anche से यहावे को आपको से फटे एक हम सीज़ागा झापमिक जल्सायान कर लिया नोट जी सर नोट कर लिया एनिलेटिकल में क्या होगा देखो यहांपे हर किसी का कॉलम नहीं बना देखो यहां मैंने क्या करा संडी है तो संडी एक्सन्री पूरा लास्ट में बता दियामाल मालो यहां पे stationary दो बार है एक यहां भी stationary है और वी उपर था नहीं पोस्टेज दो बार है एक यहां भी है एक यहां भी मेरे सा पोच्छनप ऊच्ट आग तो मेरे लिए थोड़ा सा कथे न है बता ना इसको मिटा दिया मैंने अब format देखिए थोड़ा space ज्यादा चाहिए होगा सबसे पहले क्या लिखा था बता amount receive amount receive आपने पूरा लिखना है आप नहीं करोगे shortcut उसके बाद अब यहाँ पर नडेट यहाँ आजाएगा ठीक है डेट के बाद आजाएगा आपका voucher number जिसको मैं B number बोल देता हूँ अगर दे रखा देगो पिछले question में भी नहीं आए और exam में भी question बहुत rare है लेकिन आपको आना चाहिए ना कि future में तो पड़ेगा जुरू तो आपको उसके बाद total payment particular बस एक और column सीख लो total payment देख रहा हूँ यानि amount receive, date, voucher number, particular, total paid ये column कैसे कैसे होगा एक example फिर मैं एक book का example देखेंगे notes का amount receive हुआ तो हम क्या लिखेंगे इधर to cash में होगा या bank से होगा जो भी गिलिए रखा है यहां लिख दिया उसके किस date पे date यहां जाएगा voucher number का column तो वैसे भी use नहीं होता generally अगर ते रखा हो तो लिखने नहीं तो छोड़ देना इसके बाद खर्चा करेंगे मान लो मैंने खर्च किया rent मैं लिखूंगा rent का column तिक फिर आया मेरा telephone bill तेलीफोन bill का column तिक फिर आया हमारे stationary stationary का column convince का column सबका एक एक column पूरा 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 बनता जाएगा इससे क्या फाइदा है सर बनाने से इससे analytical में फाइदा यही है कि आपके जो इतने भी expenses से उसके detail ज़्यादा अच्छे से मिलेगा हमें हमें honor को क्योंकि कुछ honor ना बड़े मैंने देखे honor को बड़े करते हैं कि जब मैं अपने टाइम पर आर्टिकल करता था यह के उसमें ट्रेनिंग पर था तो वह बोलता था अरे कहां खर्च करते हैं अभी तो लिए थे यार कल तुने देश रूप है तो ऐसे कुछ honor होते हैं तो उसके लिए यह बना के देते हैं मत्तर देख ले भाई का कुछ खर्चे अगर लगे ना के सेम हैं जैसे मैंने बोला convince यह कार्टेज, carriage बोल रहा हूं मैं तो इसका एक ही column बना लो अगर उसी से मिलता जूलता है तो कोई दिक्कत नहीं आगे question में एक जनवरी को receive petty cash किया है और two cash एक जनवरी एक तारिक से एक एक, 2020, 2021 जैसे भी माल लो वो तो कोई दिक्कत नहीं गलत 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 और total payment receive क्या है 10,000 question, question दो display मैं कट रहा हूं और यह थोड़ा हटा दूआ क्योंकि मुझे space चाहिए होगा, बस question देखिए, बाकि मैं assignment में देता ही हूं paid metro fair, oh oh metro का किराया, metro का किराया, तो यहाँ पे एक metro fair का column बना लो, या convince का column बना लो, ठीक है न, मैं convince का बना लेता हूं column थोड़ा sort लिखनू क्या, चलेगा पूरा ही लिख दिया, अब metro किराया है, तो बोले सर हम तो metro का बनाएगे, और detail में, जाओ न, detail में, बनाओ metro, गलत नहीं है, सही है तो metro का किराया दिया है, तो by side से payment हुआई जी, किस तारिक को, दो तारिक को, है न, by metro Metro, अब तो चलने लगी metro, पचास रुपए, बिल्कुल ठीक, अभी total नहीं, total सबसे last में, जब देख लेगे भाई, ये total आएगा, पूरे खर्चे का total, ऐसे, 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 कि इस तारिक पे इतना खर्चा है, अभी देखते हैं, कि इतना मजा आने वाला है Metro के बाद, दो तारिक को आजाओ, दो को तो करी लिया, फिर से दो तारिक को, ओ हो, दो तारिक का फिर से क्या खर्चा है, जी, दो तारिक को इसने खर्च किया है, कार्टेज, तो बाए कार्टेज, कितने रुपे दाई सो रुपे, कार्टेज इसमें थोड़ी आएगा, कार्टेज का कॉलम बनाओ न एक, एक कॉलम बन गए, यही तो फाइदा है, दाई सो रुपे का, मालो तीन तारिक को बोलता है, फिर कन्वेंस, इसी कॉलम में आ जाएगा, चार तारिक को कार्टेज, इसी कॉलम में आ जाएगा, नया कॉलम नहीं बनाना होगा हमें, ठीक है? तीन जनवरी को पोस्टेज पेमिंट किया है, पांस होगा, एक और कॉलम, पोस्टेज. शायद आपको थोड़ा कन्फिूजन हो जाए, तो आपके लिए यहां पे लाइन कीच देता हूँ, ठीक है? ताकि आपको देखने में परिशानी ना हो, सामने पता चलेगा, तीन तारिकों पोस्टेज, तो बाए पोस्टेज, बताए किस कॉलम में आएगा, जल्दी जल्दी जवाब दीजिये आप, जल्दी जल्दी जवाब दीजिये किस कॉलम में आएगा, सार एक पोस्टेज का कॉलम, बाप रे बाप कितने कॉलम बस उतने ही कॉलम बनेंगे जितने खर्चे होंगे कितने खर्च कर दिये बाबु जी पांचो रुपे तो पोस्टेज में पांचो रुपे तीन के बाद फिर से तीन तारिक को क्या पेमेंट किया वेजिस कैजूल लेवर को वेजिस बाई वेजिस जो कि आया होगा समानुमा अनलोड लोड करने की तो एक कॉलम और बनाएंगे हम किस चीज का बनाएंगे हम वेजिस का ठीक है कितने रुपे का खर्चा था जी जी खर्चा था वेजिस हम तो बना लेते हैं वेजिस का और टोटल में बाद में जाएंगे खर्चा था वेजिस का छे सो रुपे उसके बाद फिर बोलता है चार तारिक को बंद कर देते हैं इसको चार तारिक को चार एक पेड़ फोर स्टेशनरी स्टेशनरी के लिए पेमिंट किया गया तो जब भाई आपने स्टेशनरी के लिए पेमिंट चार सो रुपे किया है क्या पहले स्टेशनरी का कॉलम है नहीं बाई स्टेशनरी तो जितने खर्चे उतने कॉलम बताए ना भी मैंने, यह लाइन बड़ा टेड़ा मेड़ा हो रहा है यहां पर, चार सुरूब है, पेड ओटो चार्ज, ओटो चार्ज, कब है, फिर चार तारीकों, बड़े खर्चे कर रहा है भाई यह तो, ओटो से जा रहा है देख रहे हो, तो ओटो चार्ज तो भाई, कन्वेंस में ही आएगा, किराया ही तो है, दोसो, न्यू कॉलम नहीं बनाना, पेड रिपेर ओफ चेर, इसके लिए रिपेर का एक कॉलम बना लेता है, रिपेर ओफ चेर, बाई, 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 रिपेर, एक कॉलम बना लेता है, रिपेर का, कितने रुपे पेड के, ओहो, लुटवा दिया है, इसने, पंदरा सु रुपे खर्च कर दिया है, दस अजार बराबर करके ही मानेगा लगता है, पेड बस फेर कब पांस तारीक को, यह पांस तारीक को है, फिर से एक पांस तारीक की एंट्री आई हमारे पास, और जो पांस तारीक की एंट्री आई, वो किसली आई, बस का फेर पेड गया है, इसने, पांच एक को, पांच एक, बस फेर, बाई बस, और बस का 100 रुपरे, तो मैं इसमें टूटल में डाल दूँँ, सौर, कन्वेंस वाला ही चलता रहेगा, बस फेर, रिक्षा फेर, ओटो फेर, मेट्रो फेर, कन्वेंस में सब आजाएगा बच्चे, पेड काटेज, पांच तारिक को, पांच एक को, पेड काटेज, तो बाई काटेज, है न, और कितना पेमेंट है, चार सो रुपरे, तो काटेज का कॉलम बनाया है, चार सो रुपरे, छे तारिक को, फिर पोस्टेज, क्या आप सभी को वीजुल है, जी सर, यहां तक तो लास्ट वीजुल है, मैनेज करने लाइक है, छे एक को, पेड पोस्टेज, तो बाई, पोस्टेज, पोस्टेज का कॉलम, पोस्टेज का कॉलम, पोस्टेज यह रहा, कितना रुपरे पेड गये भाई, 700, अब आपको दिखना पंद हो जाएगा थोड़ा, मैं थोड़ा और जूम इन कर लेता हूँ, जूम आप्ट करता हूँ, चलो, करते हैं, जहां तक मैनेज होता है, बस तीन एंट्री और बचे हैं, convince, charge, छेता लिखो, convince, charge, छोटा-छोटा लिखते हैं, convince, charge, by convince, convince, convenience है, अपका convince है, तीन सो रुपए, तो इसी में आ जाएगा, convince तो किराया ही है, ठीक है, फिर cartridge और telephone bill, छे-छे तारिक को, फिर इसको तो बंद करें, ये खतम, ठीक है, अब फिर से एक छे तारिक की एंट्री आई, और फिर से हमने paid किया cartridge, और cartridge का जो amount है, वो तीन सो रुपए है, तो cartridge का column बना रखा है, वो तीन सो रुपए हो गया, है ना, अब cartridge के बाद देखा जाए, telephone bill, छे तारिक को ही, दो सो का, तो छे तारिक को ही इसको बंद कर दे, छे को ही, telephone bill, by telephone, और telephone bill का एक column बना देते हैं, ठीक है, तो यह लोजी है, last entry था, और last point था, कितने रुपए थे, 200 रुपए, ठीक है, यहां तक कर लिया, यह है हमारा analytical cash book, आपको पूरा visual है न, last तक और थोड़ा space चाहिए होगा मुझे नीचे, तो don't worry, ठीक है, अब दिख जाएगा, शायद आपको, जितना space चाहिए, तो camera man ने ठीक कर दिया, camera, चलिए, अब हमें क्या करना है, इस total में, इसका total क्या है, 50, इसका 250, इस date पे दो खर्चे अगर होते न, तो होता हमारा total जादा, यानि एक तारिक को 50 खर्चा, इस date पे 500, इस date पे 600, अब ऐसा भी तो हो सकता था, उसी दिन postage हो, उसी दिन wages हो, तो जुड़ जाता है, 400, 200, simple है बड़ा, 1500, 100, 400, 700, 300, 300, ठीक है, ये total, total खर्चा करते हैं, कितना हुआ हमारा, 53, 500 रुपए, यहां तक लेके total, अब पहले इधर का total देख लेते हैं, ये भी हमारा, ये मत भूली है, ये भी है, हम क्या करेंगे अब, अब एक बार इसका total देखेंगे, जो क्या आएगा, 10,000, same total यहां आजाएगा, 10,000, और यहां पे निकल जाएगा, balance ये total है, यहां निकल जाएगा, balance, balance माइनस 10,000, 4700, ये निकल गया, है हमारा balance, 4700 रुपिस, इसका total, गलत कर दिया मैंने आप बोल रहे हूं, ठीक है, आप कह रहे हूं, सर्क गलत कर दिया, क्या गलत कर दिया, पचास, धाई सो, पान सो, फिर छे सो, चार सो, दो सो, convenience, एक entry छूट गई, समय है न, बताए नहीं आ रहा है, आपने, छे तारिक के, पांस तारिक की है, convenience, दो सुरुप है, लिख तो दिया, दो सो, convenience, एक विंट रुख जाओ, बारा इटम, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साट, तुस, एरा, बारा, ओके, ठीक है, सबसे लास्ट वाला जो है न, सबसे लास्ट में जो टेलीफोन का खर्चा है, वो दो सुरुपे हैं नहीं लिया, ये टोटलिंग लेना रह गया, ये बोल रहे थे, आप शायद है न, ओके, प्लस दो सो, तो पैंतालिस्ट रुपे है, खतम जी, अब मेरे से, पहले दुबारा देखें, अच्छे से समझते हैं इसको फिर से हम, तो था क्या जनली कुश्चन में, के एनलेटिकल में क्या था, सबसे पहले, यहां तक के कॉलम तो फिक्स रहेंगे ये वाले, यहां से यहां तक के कॉलम तो फिक्स रहेंगे ये वाले, इसके बाद जितने खर्चे आते जाएंगे, जुड़ते जाएंगे, suppose करो same date पे दो खर्चे हो गए तो हम अलग date नहीं लिखेंगे, same date के लिए हम column मना देंगे मैंने अलग लिख दिया, जबकि यहाँ पे देखो, तीन तारीक को ही अगर मैं दो खर्चे कर रहा हूँ, तो no need to, आपको दो, यहाँ पे detail में लिखने के लिए हो सकता है, लेकिन अलग अलग column भी बनाया जा सकता है, ठीक है मैं दुबारा बोल रहा हूँ, थोड़ा confusion है, मैंने जल्दी जल्दी बोल दिया यहाँ से यहाँ तक के खर्चे fix रहें, column fix रहेंगे आपके नीचे तक, इसके बाद हर एक खर्चे का अपना अलग column बनाना है, अगर आपकी इच्छा करता है कि छोटे से छोटे खर्चे के लिए अलग column बनाना है तो बनाईए नहीं तो उसको sundry expense में भी डाल सकते हैं जो लगता है कि यह तो यहीं से related है तो वहाँ century expense में भी डाल दिया जाएगा है ना, अब हम बात करते हैं आगे चर्चा की क्या बात करते हैं चर्चा की कि सर जब हमने यहाँ पे खर्चे सारे बना लिए तो इसका क्या फाइदा हुआ अलग-अलग column बनाने का फाइदा यह हुआ मालिक पुछेगा भाई पूरे साल में आपने किराय पर कितना पूरे महिणे में किराय पर कितना कर्च करा मैं बता दुगा 25ileρι kayint partner Чudiper जी हमारा 650 तीन चार डो छे 650 बोलेका América раньше पर कितना खर्च हुआ साथ दौर0950 पास हुए जी मैंने से पूछता आजा पोस्टेज में कितना खर्च कर दिया बारा सू बोला वेजिस मैंने बूला बस 600 दिया था और कोई तो गया नहीं स्टेशनरी जी 400 ही है रिपेर जी 1500 है टेलीफोन का बिल भर दिया जी 200 भर दिया तो यह डिटेल भी आ गई हमारे पास ह कि आ गई आपको नीचे का विजबल सायद नहीं हो रहा है बच्चों का कमेंट आ रहा है तो कैमेरामें थोड़ा नीचे दिखाएए था आपको मैं आपको दिखानी शायद मैंε क्या करा इसको सबसे ले तो इसका टॉटिल गिया 10,000 और इस Τοतल को मैंने इधर लिखा 10,000 उसमें और सब को माइनास कर दिया, उसमें balance अगर impressed होता तो impressed में क्या करते बताओ impressed होता तो simply हम पता ही क्या करते हम क्या करते जितना balance अगर मानलो बोलता कि आपको 5000 impressed रखना है तो 5000 एक और entry करके cash में ले लेते हैं बस last month ठीक है तो बहुत मुस्किल नहीं है exam के point of view से बोला जाए तो आज तक मैं मैंने देखा नहीं के question paper में आया है लेकिन हाँ theory जरूर पूछा गया है कि what do you mean by the impressed petty cash book और difference आ सकता है simple cash book और analytical cash book जो हमने देखा है हर column के हिसाब से तो यह बड़ा simple topic था difference देख लेता हूं मैंने assignment में डाला है हाला कि difference एक पर पढ़ भी देता हूं मैं आपको समझ आ जाए देख लिजिए आप को विजुलाइज कराया जाता है डिफ्रेंस को देखिए simple petty cash book analytical petty cash book separate record of each kind of petty expense is not maintained तो अलग-अलग column नहीं बनाए न अब आप ध्यान दीजिए वहाँ पर अलग-अलग column बनाए थे सारे मैंने the analytical column use the each column according to expense सारे column के according एक it is written in the same manner of cash book written उसी तरीके से बाई में टू में the pages are not divided down center major space provide expense side have separate column of expense वही बता दिया at the end of period total expense under different head cannot be determined लेकिन यहां पर determine किया जा सकता है very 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 simple तो यह भी आपको याद करना है ठीक है तो आज हमने अपना cash book पूरा का पूरा खतम कर लिया petty cash book हो गया simple cash book हो गया double column cash book हो गया GST के साथ हो गया हमने सारा खतम कर लिया तो बच्चे अब अच्छे से करना cash book के सारे question assignment में मैं दे दूँआ upload कर दूँआ मैं website में वहां से देख लेना और बहुत android जो application यूज कर रहे हो application पर देख लेंगे ठीक है thank you so much मिलते हैं हम next class में to be continue हम क्या करेंगे bank reconciliation statement बबाई टटा